दिलिकिस्यम अर्विन केजरिवाल गंदे पानी को लेकर प्रेस कांफरेंस कर रहा है ऐवल 2310 रूपए देने पड़ेंगे इससे मुझे लगता है कि जितने हमारे एरियास ऐसे हैं ci से जहां हमने पानी की पाइपलाइन डाल दी है जहांने सीवर की पाइपलाइन डाल दी है वहां पे बहुत बड़े स्तर के उपर लोग पानी और सीवर के कनेक्शन लेंगे और ये सब लोग नेटवर्क के अंदर आएंगे जिससे जो अनकाउंटेड वाटर है जो नॉन रिविन्यू वाटर जिसको बोलते हैं वो बहुत बड़े स्थर पे कम होगा वो सब हमारे मेंस्ट्रीम के अंदर आएंगे और इससे पूरा सिस्टम जो है वो सुधरेगा इसके उपर अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो बताइए बस तीन दो जात तीन सो दस रुपे देने होंगे टोटल पा hone का है तो कनेक्षिंख को किसी छिखका लें जहां जब हमारी सरकार बनी थी जैसा मैंने आपको बताया था कि 58 percent बिली में पानी की pipeline थी अब 93 percent बिली में पानी की pipeline ने अभी दिरे दिरे बाफि दिली के अंदर भी pipeline पहुn जाएगी तो जहां जहां पाइप्लाइन पहुंच चुकी है वहाँ पर पानी का नया कनेक्शन ओफिशल कनेक्शन लेने के लिए आपको इतने पैसे जमा कराने हैं यह में भी वीक्स टाइम आज जन बोर्ड ने निरने ले लिया बस अब इसको नोटिफिकेशन वगेरा हो जाएंगे जन्दी पानी के उपर राजनीती नहीं करना चाहता इन में से किसी को भी दिल्ली के पानी से कोई सरोकार नहीं है केवल पानी को लेके गंदी राजनीती की जा रही है मेरा आप लोगों के मध्यम से एक ही निवेदन है अगर कहीं गंदा पानी आ रहा है आप हमें बताईए हम ठीक करा देंगे मेरा अबजेक्टिव दिल्ली के लोगों को साफ सुथरा पानी पहुँचाने का है ये तू-तू-मेमे में और राजनीती में मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है जब हमारी सरकार बनी थी 2300 से ज actor ऐसे इलाके थे जहां पर गंदा बानी आया करता था आज सवासो से कम इलाके बच गई हैं डिल्ली में जहां पर अभी गंदे पानी की शिकायत है हम कोशिश कर रहे हैं हमने 2300 से घटाके सवासो पर ले आए हैं इतने सारे इलाकों के मैं आपको कुछ धारन देना चाहता हूं, जैसे संतनगर है, संतनगर में पानी की pipeline बदली हम लोगों ने 2018 में, वहाँ पहले पानी की गंदे पानी की शिकायद थी, अब नहीं है, कमल पूर है, बुराडी में, वहाँ पानी गंदे पानी की शिकायत थी हमने 2019 में पाने की pipeline बदली अब वहां पे गंदे पाने की शिकायत नहीं है महवीर विहार है पालम में वहां पे सीवर के साथ पाने मिक्सों के आता था हमने अभी जुलाई 2019 में पाने की सीवर की pipeline बदली है अब वहाँ पे गंदे पानी की शिकायत नहीं है करावल नगर में डी ब्लोक हजूरी है वहाँ पे हमने 2018 में पानी की pipeline बदली थी पहले गंदे पानी की शिकायत थी अब नहीं है इसी तरह से मैं आपको अभी जैसे 15 example दे सकता हूं ऐसे कई सौ कॉलोनीज हैं मैंने आपको बताए 2300 से ज़्यादा कॉलोनीज थी जा गंदे पानी की शिकायत थी लेकिन अभी कुछ हेरियाज हैं हम खुद मानते हैं 70 साल की समस्या थी 70 साल के अंदर इस सिस्टम को खराब किया था 70 साल का खराब सिस्टम केवल 5 साल के अंदर तो ठीक नहीं हो सकता जैसे धूमवती वाली गली है पालम गाओं में वहां अभी भी गंदे पानी की शिकायत है वहां पानी की पाइपलाइन बदल रहे हैं दिसंबर के महिने तक बदल जाएगी उसके बाद वहां पे गंदा पानी आना बंदो जाएगा दीपक विहार है विकासपुरी में वहाँ गंदे पानी की शिकायत अभी भी है वहाँ पानी की पाइपलाइन बदल रहे हैं वो भी दिसंबर तक बदल जाएगी उसके बाद गंदा पानी आना बंदो जाएगा के-फ़ाइव ब्लॉक विकास-पूरी है विकास-पूरी में वहां भी गंदे-पानी की शिकायत है जनुरी के महीने तक वह पर पानी की पाइप्लाइन बदल जाएगी वहां गंदा-पानी आना बंद जाएगा पटपडगणजे में मंदावली गाओं हैं वहाँ पे गंदेपाने की शिकाइत है वाँ सीवर और पानी दोनों की पाइप्लाइन बदल रहे हैं वहां दिसंबर तक pipeline बदल जईगी वहां भी गंदा पानी आना बन्दो जएगा तो जो बच्योई colonia है जहां गंदा पानी आता है वहां पर सरकार लगी हुई है और बदल रही है फिर भी अगर कोई ऐसी कोलोनी है जहां पर किसी को भी गंदे पानी की शिकायत है, आप आके हमें बताईए, हम उसको ठीक कराएंगे. इस पर राजनीती बंद कर देता है. वो हो रहा है, वो चल रहा है, वो चल रहा है. इसका दे देंगे, अभी आप बता देना. पिछले 5 साल के अंदर हमने कितने किलोमेटर पानी की पैप याल डाली है। इतनी किलोमेटर बदली है वह सारी आपको डेटा देरी है। मैं इस राजनीती में नहीं पढ़ना चाहता। में मकसद दिल्ली के लोगों को अच्छा पानी पिलाना है। अगर कहीं खराब पानी आ रहा है मेरे को बता दीजे में ठिक करा दूँ जो भी सुप्रेम कोट के और NGT के आदेश होंगे हम अन आदेशों का पालन करेंगे अभी पानी की बात करें खुशी की बात है ना इतने डवलप्मेंट चार्ज खतम हो गए इसको फेलाईए का आप जाता से आप थाप